हेलो दोस्तों स्वागा थे आप सभी का इनोवेटिक प्लासेस में फ्रेंस आज हम लोग खोठा ग्रामर में क्रिया पढ़ने वाले हैं ठीक है तो आगे बढ़ने से पहले प्रेंस अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कहा है तो प्लीज सब्सक्राइब क करने का या होने का भाव प्रकट होता है उसे क्रिया का ठीक है जिस सबसे कोई भी काम के होने का पता चलता है उसी को हम लोग क्रिया कहेंगे जैसे हिंदी में आप लोग जानते हैं खाना पीना पढ़ना लिखना ये सब क्रिया है जिसका लास्ट में ना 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 आता इस तर से आरो आरो मतलब और भी इत्यादी इस तरह से हो सकता है ठीक है तो यह सब काम है ना कुछ ना कुछ काम है पढ़ने का काम लिखने का काम चलने का काम तो जो काम है उसी को क्रिया कहा जाता है ठीक है अब एक चीज़ यहां पर समझे धातू धातू किसे कहा जाता है तो देख जो पठ है यह धातू है इस तरह से लिखना लिखना में लिखना में लिख यह है धातू मतलब मेन जो मूल रूप है लिख यह हो गया धातू ठीक है और इससे हम लोग बहुत तरह का इसमें चेंज कर सकते हैं जैसे लिख से लिखना भी हुआ ठीक है लिख से लिखा लिखेग इस तरह बहुत सारा रूप हो सकता है ठीक है लेकिन मूल रूप क्या है लीख लीख से ही सब बनेगा ना लीखा लिखेगा लिखता है ये सब लीख से ही आया तो मूल जो है मूल रूप उसी को हम लोग धातू कहेंगे समझ गया अब हम लोग देखते हैं क्रिया के प्रकार तो देखें क्रिया तीन प्रकार के होते हैं एक तो हो गया मूल किरिया एक सहायक किरिया एक सहयोगी किरिया ठीक है यानि कि main verb एक जूलरी भर्ब और यह हो गया supporting verb ठीक है तो एक example से समझते हैं कि मूल किरिया क्या होता है सहयक किरिया क्या होता है सहयोगी किरिया क्या होता है जैसे यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम लिए हुए एक सेंटेंस राम पढ़ रहा है यानि कि राम पढ़ रहा है ठीक है तो देखे राम ये तो करता है जो काम को कर रहा है देखें यह पढ़ यह हो गया मूल ठीक है अभी हम आप लोग को बताएं थे धातू यानि जो मूल किरिया है तो मूल किरिया यहां पढ़ने का यानि पढ़ तो यह हो गया क्या मूल किरिया ठीक है और रहल है हो गया सहयोगी किरिया ठीक है रहल है सहयोगी किरिया औ यानि कि पढ़ रहा है, तो यह जो पढ़ है, यह हो गया मूल किरिया, ठीक है, रहा यानि रहल, तो यह हो गया सहयोगी किरिया, और सहायक किरिया क्या है, तो है, ठीक है, यानि कि पढ़ रहल है, समझ गया है, सहायक किरिया और सहयोगी किरिया क्या है, कि यह दोनों help करता है, पूरा धातु ये जो क्रिया है उसको पूरा अर्थ लाने में help करता है ये दोनों ठीक है इसलिए सहायक और सहयोगी लिखा गया है ठीक है दोनों के बीना राम पड़ और ये अगर नहीं रहेगा रहा ले तो फिर कोई अर्थ नहीं निकलेगा न सही से इसलिए इन दोनों को या एक को सहयोगी क्योंकि दोनों help कर रहा है ठीक है तो ये जान गए कि किरिया तीन तरक है मुल किरिया सहयोगी किरिया ठीक है सहयोगी किरिया में है था ठीक है मतलब जो हम लोग helping भर पढ़े है इज एम आर ये सब जो इंगलिस में पढ़े है वही सब इसमें आएगा सहय किरिया में, जो सबसे लास्ट में मिलेगा लिखा हुआ है, था, थी, हो, ये सब जो लास्ट में मिलता है, सबसे लास्ट में लिखा हुआ, वो साहयक किरिया होता है, ठीक है, तो अब देखे मूल किरिया, अब मूल किरिया को फिर आठ प्रकार में बाटा गया है, ठीक है, मू पूर्वकालिक किरिया, किरियार्थक, संग्या और सहायक किरिया, तो आप हम लोग एक एक करके सारा किरिया को समझते हैं, सबसे पहला देखे सकर्मक किरिया, ठीक है, तो देखे सकर्मक किरिया किसको कहते हैं, तो जिस किरिया के साथ, यहां पर उपर में रहोगा, यानि कि ज किताब पढ़ है इसको अगर हम हिंदी में लिखेंगे तो क्या होगा वहाँ किताब पढ़ता है ठीक है? वहाँ किताब पढ़ता है इसका हिंदी है तो यहां पर जो काम कर रहा है उसको बोला जाता है करता ठीक है? यानि इंग्रिश में subject और पढ़ता है ये काम हो गया यानि कि ये क्रिया हो गया ठीक है और ये किताब जो है ये है कर्म ठीक है यानि कि object इंगलिस में बोला जाता है इसको तो उ किताब पढ़ा है अब इसमें हम लोग देखे कैसे हम लोग जानेंगे कि सकर्मक्रिया है कि अकर्मक्रिया है इसको पहचा वाल का जवाब मिल जाए, ठीक है, क्या और किसे का, तो जान जाएए कि वो सकर्मक किरिया है, जैसे देखे वो किताब पढ़ा है, मतलब वो किताब पढ़ता है, अब यहां अगर हम क्या लगा दे कोर्शन में, वो की पढ़ा है, मतलब क्या को खोटा है, उसमें की बोला हुआ क्या का जवाब मिला है मतलब क्या और किसे का जवाब मिल जाएगा तो सकरमक है क्या और किसे का जवाब नहीं मिलेगा तो वो अकरमक है ठीक है जैसे देखे सीता खेल ही यानि कि सीता खेलती है ठीक है अब सीता खेलती है तो यहाँ पे देखे सीता खेल रहे हैं फूटबॉल और फिर क्या चीज़् लेकिन यहां पे डिखेंड किया लिखे हुई हैं कि किकलर दिखेंट कर्म रहेगा कर्म रहता है या रहने की संभावना रहती है मतलब अब भी तो भी सकरमख मतलब यहां दो धुटॉट फुटबॉल किर्केट लुड़ो कुछ भी अंसर आ सकता है न यानि क्या लग सकता है तो यहाँ पर संभावना है कि कुछ हम लोग को जवाब मिल जाएगा ठीक है यानि यह भी जो है सकर्मक किर्या में आएगा यानि यहाँ पर देखे किर्या कौन सा है पढ़ है यानि किर्या है वो हो रहा है सकर्मक कर्मक ठीक है इसी तरह यहाँ सीता खेला ही तो खेला ही में जो है यह किर्या यह है सकर्मक इस तरह एक और एक्जांपल देखे मोहन राजु के पीटले मतलब मोहन ने राजु को पीटा आप यहाँ पर क्या का जवाब नहीं मिलेगा मोहन रा सकर्मक होगा अब यहाँ पर देखें मोहन किसे पीटा ठीक है अगर खोठा में किसे का बात करेंगे तो वो हो जाएगा ककरा ठीक है तो मोहन ककरा पिट लए यानि कि मोहन किसे पीटा जवाब मिल रहा है न राजू को ठीक है मोहन ने किसे पीटा राजु को तो किसे का भी जवाब मिलेगा तो भी सकर्मक किरिया अब यहां किरिया कौन सा है पीट लए काम यहां पे क्या है पीटने का तो यह जो है सकर्मक किरिया है ठीक है तो बस यह आप लोग याद रख लिजे कि क्या और किसे ये दो सवाल का जवाब मिल जाए तो वो सकर्मक है ठीक है नहीं मिलेगा तो अकर्मक अब next देखते हैं अकर्मक किरिया तो अकर्मक किरिया में देखिए जो अभी हम बताएं उसमें जो कर्म रहेगा साथ में तो सकर्मक है कर्म नहीं रहेगा या फिर नहीं रहने का संभावना है ठीक है उसको अकर्मक केंगे मतलब इसमें तो कर्म रहता ही नहीं है इसलिए इसको अकर्मक किर्या करते है ठीक है जैसे देखे जिस किर्या के साथ कर्म की संभावना न हो उसे ही क्या है अकरमक किर्या कहते हैं जैसे देखे राम हस हो है अब यहां हम लोग क्या भी नहीं लगा सकते हैं किसे भी नहीं लगा सकते हैं जवाब नहीं मिलेगा क्या किसे दोनों में से ठीक है राम क्या हसता है जैसे इसका हिंदी हो गया तो राम हसता है तो राम क्या हसता है जवाब मि किसे का तो क्या और किसे का जवाब मिल गया तो वह हो जाएगा स्कर्मक नहीं मिला तो अकर्मक और यहां पे क्या जवाब मिले Galaxy में वह हसता है यह राम हसता है तो राम क्या हसता है question थोड़ी हो सकता है तो इसलिए ये क्या है हसना जो है हसना अकर्मक क्रिया क्योंकि इसमें हम लोग object लगा ही ने सकते हैं ठीक है इसी तरह देखिए सीता अस्कुल जाही मतलब सीता अस्कुल जाती है ठीक है तो सिता अस्कुल जाती है अब यहाँ पर अगर हम क्या लगाएंगे तो भी जवाब ने मिलेगा सिता क्या जाती है जवाब नहीं होगा सिता किसे जाती है उसका भी जवाब ने मिलेगा कहां का जवाब यहां मिलेगा सिता कहां जाती है तो इसकुल लेकिन हम लोग को यह नह ठीकता है ठीक है छीकना में भी object हम लोग नहीं लगा सकते हैं कर्म नहीं लगा सकते हैं छीकना हो गया थूकना हो गया हसना तो यहां पर हो ही गया है ठीक है टहलना हो गया यह सब जो है अकर्मक किर्या में आगा क्योंकि उसमें हम लोग चाहके भी object यानि कि कर्म नहीं लगा सकते हैं ठीक है अब नेक्स्ट प्रेर नार्थक किरिया अब ये केसा किरिया है तो देखे इसमें क्या होता है कि जो करता है ठीक है वो काम खूद नहीं करता है किसी और से काम करवाता है ठीक है तो उसी को कहा जाएगा प्रेर नार्थक किरिया तो देखे डेफिनेशन क्या ल मा खाती है ठीक है पहला है मा खाती है दूसरा है मा खिलाती है तिसरा है मा खिलुवाती है अब यह तीनों में क्या डिप्रेंस है तो देखिए मा खाती है यानि मा इसको अगर खोटा में बोलेंगे तो मा खा ही ठीक है तो मा खाती है यहां मा खुद काम को कर रहे है खाने का क ठीक है दूसरा वाला में है मां खिलाती है मां खिलाती है मतलब किसी और को खिला रही है अपने बच्चे को खिला रही है ठीक है और मां खिलवाती है इसका मतलब हुआ कि मां खुद नहीं खिला रही है वो किसी और को बोर रही कि खिलाओ ठीक है जैसे इसमें देखे हैं सेके बच्चे को खिलवाती है, मतलब मा यहां खुद काम नहीं कर रही है, किसी और से काम करवा रही है, ठीक है, तो और यहां पर क्या है, मा खिलाती है, यहां खाने का काम भी मा खुद नहीं कर रही है, खिला रही है, दूसरे को खिला रही है, खुद नहीं खा रही है, वहला वा वाला में भी मा खुद नहीं खा रही है किसी और को खिला रही है और इसमें किसी और को बोर रही है उसको खिलाने के लिए लेकिन यहां दोनों में वो खा नहीं रही है किसी और को खिलाने का ही काम कर रही है ठीक है तो यह जो पहला वाला है इसमें वो खुद उस काम को करवा रही है इसको कहा जाएगा प्रथम प्रेरनार्थक ठीक है और यह जो है जब किसी और से काम को करवाया जाएगा तो इसको बोला जाएगा द्वितियक ठीक है या द्वितिय भी बोल सकते द्विति प्रेरनार्थक किरिया यह समझ में आ रहा है जैसे एक और समझते हम जैसे अ मा खाती है, वो खुद काम कर रही है, ठीक है, खाने का काम किसी और से नहीं करवा रही है, ठीक है, लेकिन सेकेंड वाला में मा खिलाती है, बच्चे को खिलाती है, मतलब वो खाने का काम किसी और से करवा रही है, वो खुद करवा रही है, तो इसलिए प्रतम, लेकिन वो एरनार्थक किरिया नहीं है लेकिन अगर बोल देंगे रामू हल जोतवाता है मतलब अपना खेत में जोतवा रहा है ठीक है और अगर ऐसे बोल देंगे रामू ने मोहन से हल जोतवाया मतलब किसी और को बोला कि जा मेरा खेत को जोतवा दो तो वो खुद ना करके देखे प्र मतलब तीन तरह से काम को किया जा सकता है एक तो खुद करे मतलब वो काम खुद जैसे हल जोतने का काम हो खुद कर सकता है अगर हम यहां मोहन का बात कर रहे है तो मोहन हल खुद जोत सकता है तो वो प्रेरनार्थक नहीं वो खुद हल जोत रहा है खुद से ही हल चला रहा है, तो वो प्रेरनार्थक किरिया नहीं है, लेकिन मोहन क्या किया, किसी और को बोल दिया, ठीक है, हल जोतने वाले आदमी को बोला, कि हल जोतो मेरा खेत में, तो वो प्रत्थम में हो जाएगा, लेकिन मोहन ने क्या किया, रोहन को बोला, कि जाओ मेर खेत में हल जोतवा, अब रोहन क्या करेगा, किसी और आदमी को पकड़ेगा और उसका खेत में हल जोतवाएगा, तो वो द्वित्यक कहलाएगा, समझ माया, तो आप देखें, चार नमर में सहयुक्त किरिया, मुखी किरिया और सहयोगी किरिया है, ये दोनों मिलके, सहयुक्त किरिया बनता है जैसे देखिए एक एक जमपल है राम पढ़ रहल है मतलब राम पढ़ रहा है ठीक है तो यहाँ पे सबसे पहले अभी हम समझाए था आप लोग को कि पढ़ जो है यह मूल किरिया है रहल जो है यह सहयोगी किरिया और हे जो है यह सहायक किरिया है तो यह जो प हे को छोड़के अब देखे नाम धातु क्रिया तो नाम धातु क्रिया किसको कहते हैं तो जब संग्या सरुनाम विसेशन अव्यय क्रिया में बदल जाए मतलब संग्या हो चाहे सरुनाम हो चाहे विसेशन हो चाहे अव्यय हो वो अगर क्रिया का रूप ले ले तो उसको हम लो कीन सब्दों से मिलके बना है तो एक तो बना है डहर ठीक है और पलस आवेक ठीक है आवेक डहर पलस आवेक ये ये डहर मतलब क्या होते है रास्ता रास्ता एक संग्या है ठीक है तो संग्या के साथ आवेक जोड़ दिये तो डहर आवेक हो गया और ये क्या बन गया एक क्रिय बन गया, यानि संग्या से किरिया बनाना, ठीक है, इसी तरह हत्यावेक में हाथ जोड आवेक, हाथ जोड आवेक, तो हाथ और आवेक मिला दियें, तो हत्यावेक हो गया, यानि कि हाथ जो है ये संग्या है और इससे बना, तो इस तरह से पनी आवेक, पानी पलस आवेक, पन पनियावेक, पनियावेक मतलब क्या अधित्तंग करना, परिशान करना, तो यह सब संग्या से बना है ना, तो यह सब क्या हो जाएगा, नाम धातु क्रिया, चाहे संग्या से बने, विशेशन से बने, ठीक है, सरुनाम से बने, या अवियाई से बने, यह सब अगर क्रिया का ठीक है थोड़ा सा चेंज हो गया उसमें और अगर क्रिया बन गया तो उसको नामधातु क्रिया कहा जाएगा ठीक है अब देखें क्रियार्थक संग्या किसको कहेंगे तो देखें ये क्रिया है जो संग्या का रूप ले ले इसे पहले हम क्या बता है संग्या अगर क्रिया ब नहीं है टब क्रियो होजाएगा क्रियार्थक संग्य ए जीसरे देख since record पीएक स्वास्ट के लागिन भानिकारक हक्ए सिगरेट्स मतल्सक अगर इसको हिंदी में देखें तो स्वाश्ट के लिए हानिकारक है तो जिए vermımaस्वील दो काम है इस फीघ भी एक काम है और हानिकार हे यह भी एक क्रिया है ठीक है लेकिन यहां पर सिग्रेट पीना यहां पर सिग्रेट पीने के जगह पे तंबाकु भी लिख सकते तंबाकु स्वास्त के लिए हानिका रखे तो तंबाकु क्या है संग्या है उसके जगह पीना एक वर्ड आ गया सिग्रेट पीना तो यह सिग् पीना एक काम है लेकिन यहां पर काम के रूप में यूज नहीं हुआ है काम तो यहां पर हे है में काम यहां सिग्रेट पीना संग्या के जैसे यूज हो गया है ठीक है दूसरा एक्जम्पल से और किलियर होगा देखें बियाने बियाने घूमने नहीं यहां घूमना होना चाह एक काम है ना लेकिन यहां पर गोमने के जगह गोमना जो है यहां काम के रूप में ने संग्या के रूप में हुआ है गोमना अच्छा है इस तरह हम लोग और भी बोल सकते हैं खेलना अच्छा व्याम है ठीक है प्लेंग इज गूड एक्सरसाइज बोल सकते हैं तो प्लेंग जो है वो भर्व जो है वो नाउन के जैसा यूज हुआ है ना सब जो संग्या के जैसा यूज हुआ है इसलिए इसको हम लोग किरियार्थक संग्या बोलेंगे जो काम है वो संग्या के जैसा यूज हो गया ठीक है एक और एक जमपल लेते हैं जैसे पढ़ना पढ़ना तो काम है लेकिन अगर हम बोल देए अख़बार पढ़ना अच्छी आदत है तो अकदा पढ़ना यह पर पढ़ना जो है वह काम नहीं हो यहां पर पर काम है लेकिन संहें की रूप में यूज जा ठीक है कि जैसे अच्छी बात हम लोग कुछ और भी तो लगा सकते हैं, पढ़ने के जगह कुछ और भी लगा सकते हैं, तो वो चीज जो है, संग्या, देखें, सबसे पहले सुरू में हम लोग संग्या का ही यूज करते हैं, कोई भी सेंटेंस लिखते हैं, या तो सुरू में संग्या रता है, सरुनाम रता है, यही सब र सब में तो इसी को कहा जाए के पूर्वकालिक की इसिक पता चल रहें पूर्वकालिक किमें मतलब कई काम में ही हुआ काम अभी दूसरा काम हो रहा है तो इसी को पूर्वकालिक क्रिया कहेंगे जैसे देखे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं जब करता एक क्रिया समात कर दूसरे क्रिया को करता है तो उसे पुरोकालिक क्रिया करते हैं जैसे देखे रामु खाय के इसकुल गया तो देखे यह दो काम है एक खाया है और एक गया ठीक है रामु खा के इसक तो यहां पर अगर खाय के पूछेगा तो यह हो गया पूरुकालिक किरिया यह गयलक पूछेगा तो फिर यह पूरुकालिक किरिया नहीं होगा मतलब जो काम पहले कर लिया है वो हो गया पूरुकालिक किरिया इसी तरह दूसरा एक्जम्पल देखिए उन नहाय के खेल के या पुरुकालिक किरिया कहा जाएगा ठीक है ऐसा नहीं कि सेंटेंस दे के आपको खेल के पूछ देगा तो आप पुरुकालिक किजिएगा नहीं यह नहीं है पुरुकालिक पुरुकालिक जो काम पहले हुआ है उसको बोलेंगे ठीक है यह ध्यान रखेगा कि option में किसको पूछ तो पर ध्यान रखेगा ठीक है यह नहीं कि सिर्फ सेंटेंस देखके टिक कर दीजेगा अब लास्ट प्रेंस साहयक किरिया तो हम अभी आप लोगों को बता ही दिये साहयक किरिया जो इंगलिस में आप लोग पढ़े होंगे एज एम आर हैज है इस तरह से वाज वेर यह सब जो helping verb है वह तो साहयक किरिया है ठीक है यह क्या करते है साहता करते है किसका मुख खिकरिया का जो मेन काम है जैसे राम पढ़ता उसमें हे लगाएं तब जाके पूरा sentence किलियर हुआ हूँआ हूँ जाता था वह खूस था तो इस तरह से जो लगता है में वह पढ़ रहा था हम लोग खेल रहे थे इस तरह से लास्ट में जो लगता है हूं हो हे था थी इस तरह से जो भी है यह सब सायक किर्या का लाएगा जैसे देखिए राम पढ़ रहल है यानि कि राम पढ़ रहा है तो हे जो है यहां पे लास्ट वाला यह क्या है सायक किर् इसमें था आएगा तो हिंदी में देखा जाए तो था है सायक क्रिया लेकिन खोटा में हलय यह वाला हो गया उपने आप लोगो यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो जाने से पॉले प्रंस अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब कर दें ठीक है मिलता है नेक्ट वीडियो में बाई